जहिन सातियों 14 December 2023 का पहला MCQ आपके सामने है Which species was recently reclassified from critically endangered to near threatened on IUCN red list तो IUCN की red list में किस species को reclassify किया गया है critically endangered से near threatened मतलब वो species पहले critically endangered था और अब near threatened हो गया है recent classification में IUCN की red list में ठीक है तो आपको identify करना है कौन सा है वो species आपके options से साथ हो पहला option है सावला, second option है जावन राइनो, third option है साइगा एंटलोप और last option है सुमात्रन ओरंग्योटैन ठीक है इन चारों में से किस species को reclassify किया गया है critically endangered से near threatened की कैटेगरी में by IUCN red list ठीक है तो इसका सही आंसर है C, cyga antelope तो अभी हाली में IUCN की red list है उसने reclassify किया है cyga antelope को from critically endangered to near threatened ठीक है conservation efforts के द्वारा जो है species को बचाया जाता है उनकी जनसंख्या उनकी population बढ़ाई जाती है ठीक है तो यह conservation efforts को denote करता है साइगा antelope के कि उन्हें बचाया गया उनको अच्छे से रखा गया उनकी conservation efforts किये गये उनके habitat का ध्यान रखा गया जिसके वज़े से उनका जो population है बढ़ गई और वो critically endangered से क्लासिफाई हो गए नियर थ्रेटेंड में ठीक है देख लेते हैं कहां कहां पाया जाता है तो साइगा antelope कहां पाया जाता है कजाकिस्तान में मंगोलिया में रश्यन फेडरेशन में तुर्कमेनिस्तान उसबेकिस्तान मतलब Central Asia Central Asian region में यह पाया जाता है ठीक है Central Asia और North Asia या इस्टर्ण यूरोप आप कह सकते है ठीक है तो यह इस्टर्ण यूरोप जोकी रश्या आता है जहां पर और Central Asia जहां पर कजाकिस्तान तुर्कमेनिस्तान उसबेकिस्तान यह सब बाते मंगोलिया आते हैं यह सब जो है यहां पर साइगा पाया जाता है ठीक है तो कैसे साथ यो साइगा एंटलोब के से आद रखेंगे कि नियर थ्रेटेंड हो गया है तो जो सगा होता है उसको हम लोग नियर रखते हैं अपने पास रखते हैं जो सगा होता है हमारा उसको हम लोग पास रखते हैं तो साइगा से आद रखेगा सगा एंटलोब ठीक है सगा एंटल पहले कितने में थे पहले critically endangered थे उसके बाद ही लोग यह थ्रेटेटेंड में आ गई है ठीक है तो यह रखेगा जो सगे होते हैं उनको हम लोग पास रखते हैं नियर रखते हैं तो कौन साइब थ्रेटेंड क्लासिफाइब हुआ है तो साइगा एंटलोफ सगा एंटलोफ ठी लिए नहीं पाया जाता है इसका इंडिया में नहीं पाया जाता है अपके सामने से तो आप मैंanged एन्वल क्लाइमेट समेट हो रही है तो वहाँ पे एक सहमती बनी है जिसके बारे में आपको बताना है तो आपको पूछा गया है तो आपको जो है फॉसिल फ्यूल्स का कब तक अचीव करने की बात होई है यूई एए ऐ बताना है आपको बताना है पहला यूशेज होगा वह कब तक हो जाएगा यूए एक अनूसार तो इसका सही आंजर है 2050 थीए 2050 तक जो है सारी पार्टी जो है जो भी COP 28 में जो भी पार्टी जिन्हों ने साइन किया है उनको फॉसिल फ्यूल कर देना पड़ेगा 2050 तक ठीक है इसका यह मतलब नहीं कि कुछ भी जलेगा नहीं या कोई भी फॉसिल फ्यूल नहीं होगा बर जितना भी फॉसिल फ्यूल इमिनेट होगा अट्मॉस्फिर में उसको कैप्चर कर लिया जाएगा या उनकी जगे पर कुछ ऐसी टेक्नॉलोजी यूज होंगी जो की नेट जीरो कर देंगी मतलब कोई भी जो कार्बन उसर्जन ह हो जाएगा या पेट्रोलियम यूज हो जाएगा इसका यह मतलब है कोई ऐसी टेक्नॉलोजी हो जाएगी जो पहले अगर 100 कोल यूज कर रही इतिमाल लीजे तो वह अब पांच कोल ही यूज करेंगी ठीक है तो इसके भी चलते यह नेट जीरो माना जाएगा और कहीं से भ की पाइव हो गया तो मिलगे एक थरी से लाग्यों ही हो गया और करेंगी इसको नडिएट जीरो केते ढ हैं तो यह कि कि प्यूंटा नेट फिसले फिक तक वह नेट जीरो हो जाएगा और याद करा शेऊ वाइव से याद रखें यहाँ पर फाइव होगा तो ट्वेंटी फिफटी तक इसको कर लिए जाए ठीक है पॉसिल का पूछा है तो फ्यूल्स में कितने लेटर है एक दो तीन चार पांच तो पांच लेटर है इसमें तो याद रखेगा जो भी यह वोगा उसमें पांच होगा तो याद रखेगा पचास तक तो 2050 यह काम करना है कि NET ZERO करना है फॉसिल फ्यूल का ऊसेज कुछ और चीजे हैं UAE नेक्स लाइड में बात करता है नेक्स्ट वेश्चेन ने देखिया आपके सामने यूए कंसेंसे से रिलेटेड तो विच इस वन अव दे स्पेसिफिक टागेट मेंशन इन यूए कंसेंसे रिगार्डिंग रेनेवर्स एंड एंड एफिशेंसी बाइट ट्वेंटी थर्टी अभी तो हम दोंग ने देखा कि फॉसिल हीलों को क्या करना है नेट्जीरो कर देना है यह फॉसिल फ्यूुक वील की बात थी लेकिन इसको आप कम कर रहा है तो आप इसके साथ साथ आपको क्या देखना ए को बढ़ा यह फॉसिल को मघएए उनेवल बढहा रहें तबी तो var तब यह नेट जीरो हो जाएगा जिसका भी हम लोग ने जिक्र किया था यहां पर हम डिलीट कर देते हैं यह थोड़ा सा मेरेस करते हैं ताकि अपने लोग के लिए आगे तो आपको यह बताना है कि और आपको यह बताना है पहला ऑप्शन है डबल हो जाएंगे इस तो आपके पास एफटिबली तीन ओप्शन बच्ते हैं और लास्त लास्त वाविंग् तो आपके पास effectively तीन option बचते हैं डबलिंग कॉड रूपलिंग और ट्रिपलिंग ठीक है तो 2030 तक renewables का क्या करना है आपको यह बताना है ठीक है तो साथ कि उसका सही आंसर है ट्रिपलिंग रेटेट ठीक है रेटेट ऑफ्टेटी ट्रिपल हो जाएंगे यहां पर यहां पर यह भी और तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि 2030 तक एट्रिपल सब्सक्राइब तो फ्यूल्स फाइब गुना हो जाएगा ठीक है तो यह रख सकते कि पारे में जब बात होगी तो पांच होगा उसमें यह पांच होगा और जब रेनेवाबल की बात होगी तो अगर रेनेवल अगर यह रहें तो यहां पर यहां पर यहां पर दोनों में तीन तीन है फ्यूल्स में पांच है और एक चीज़ा देखें ध्यान दीजें यह डबल ग्लोबल पर यहां पर फिर से डेख लेते फ्यूलumm होगा धियूल्स हो जाएगा में एक पांच मतलब तक ठीक है रेनेबल्स क्या है रेनेबल्स आप याद रखेगा sun होता है ना रेनेबल्स तो इसमें 3 लेटर है तो यो होगा ये 3 गुना हो जाएगा ठीक है इसकी capacity 3 गुना बढ़ा दी जाएगी इसको use करने किसकी energy use करने की और 3 गुने से मतलब याद रखेगा energy efficiency energy efficiency में 2 लेटर है तो 2x हो जाएगा लेकिन ये कब तक होगा 2030 तक ठीक है 2030 तक ठीक है ये तीनों गोल हम लोग ने यहाँ पर लिख लिए शान्ती से अब हम लोग फिर से बार रिवाइस करने fuels कब तक net 0 करना है fuels में 5 लेटर होते है तो 3x करना है मतलब triple करना है renewable की capacity ठीक है by कब तक by which year तो 3x है तो इसमें भी 3 होगा year में भी 3 तो 2030 तक ठीक है energy efficiency का क्या करना है तो energy efficiency में 2 word है energy efficiency तो इनको 2 गुना करना है लेकिन ये कब तक करना है ये भी 2030 तक करना है तो यहां पर हम लोग ने UAE consensus अपना पूरा ही अच्छे तरीके से याद कर लिया अब अगर एक्जाम में इस से related किसी से भी प्रशन आते हैं तो बहुत आसानी से आप करके इसको accurately कर पाएंगे ठीक है साथियो चलिए बढ़ते हैं अपने next current affair की और next question है साथ हूं आपके सामने how many new airports does Modi government plan to construct in उत्तरप्रदेश within next two years as unveiled by Union Civil Aviation Minister Jyotiradity Sindhya तो Jyotiradity Sindhya साहब जो हमारे Union Civil Aviation Minister है उन्होंने कितना airport construct करने की बात कही है उत्तरप्रदेश में ठीक है पहला option है six second option है nine third option है 12 और लास्ट option है आपके सामने 15 तो आप लोगे देखते रहीं कि कितने नए जो है airports आएंगे उत्तरप्रदेश में अगले दो सालों में तो इसका सही answer है nine ठीक है nine airports जो है नए बनाए जाएंगे अभी इसका इसकी जानकारी जो तरदित Sindhya साहब ने दिये जो हमारे Union Civil Aviation Minister साहब है ठीक है और टोटल फिर कितने हो जाएंगे पर टोटल कितनी हो जाएगी फिर एएरपोर्ट की संख्या उत्तरप्रदेश में तो अठारा हो जाएगी ठीक है तो अठारा हो जाएगे ठीक है याद रखेगा नौन ए एरपोर्ट आए अगले दो सालों में ठीक है चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्क्रेंट अपर की इंटरनाश्णल मोनेटरी फंड फोर स्री लंका अंडर एक्स्टेंडड फंड फट लेकि तो श्री लंका को आई-एम-फ ने सेकेंड टांज में कितना अमाउंट अपूर्फ किया है आपको यह बताना है अपको पता होगा श्री लंका जो है फाइनाशल क्राइशिस से स्री लंका को आप जान रहे होंगे कि फनाइशल क्राइस से जूज रही है तो उन्होंने आई-मेफ का दर्वाजा कटाया है कि हम भाईया लोन देदो हम इस चीज तो बरना चाहते हैं पनाइशल क्रंच जो है हमारी कंट्री जेल रही है इतने वहां पे दिक्कते थी कि अभी पावर कट हो गई थी 14-14-15-15 घंटे पावर कट रहती थी तो वहाँ पे कई लोग मतलब वहाँ पे सिटिजन्स को काफी जो है परिशानिया महसूस करने पड़ रहे हैं इसी के कारण ठीक है तो आपको यह बताना है सेकेंड रांच में आई-मेफ ने कितना अमाउंट अप तो साथ कि उसका सही आंशर है ऑप्शन C 337 million dollars 337 million dollar जो है रिलीस किया गया है second रांच में आई-मेफ तबारा ठीक है यार रखेगा 337 million dollars और टोटल इनको कितना मिलेगा तो टोटल 3 million dollars मिलेगा ठीक है इनको financial reconstruction के लिए 303 billion dollars मिलेगा from आई-मेफ ठीक है टोटल कितना इनको र डॉलेस रिसीव चुका है आउट ऑफ ऐंटी से पेटेट थ्री बिलियन डॉलेस फ्रॉम याद रखेगा श्री लंका एस आर आई तो इसमें तीन है ना तो जो भी होगा जो है वो तीन-टीन साथ मिलियन है ठीक है आप ऐसे थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हैं थोड़ा सा य छिरी थी विल पीडियोन डॉलेस भी एक गृट्विशस अबको मतलत भी विलियन अर को और एक गिलियन को पाना एक पीन alternative ृट्री fre Away सापने और ऐसमें आप तो महा लक्ष्मीम जो है तिलांग ना की उसका मेन-प्जीक्टिव क्या है आपको ये बताना है आपके options है पहला option है free health care for women, second option is free education for girls, third option is free travel for women, girls and transgender persons, और last option is affordable housing for transgender persons, तो इन चारों में क्या objective है, महालक्षमी स्कीम जो कि तिलंगाना स्टेट बारा चलाए गई है, आपको ये बताना है, ठीक है, तो साथ यो इसका सही answer है, option C, free travel for women, girls and transgender persons, ठीक है, तो प महालक्षमी स्कीम किसकी है, तो तिलंगना की है, तो हम लोग कहा थे साथियों, हाँ, तो हम लोग नहीं आंतर देख लिया था, कि जो तिलंगना स्कीम, तिलंगना स्टेट है, उन्होंने लॉंच की है, महालक्षमी स्कीम, महालक्षमी स्कीम, जिसके अंदर गया होगा, women, girls और ट्रांस गेंडर्स को free travel की सुविधा मिलेगी łatए और यह तु ilanagana की है इनका उब्जेक्ट अब्जेक्टिप में 10 गींडिक एग़्ञ्ञेंडर के लिए free movement जो है allow किया जाएगा mahalakshmi scheme के अंदर ठीच है तो याद रखेंगे लक्ष्मी जी के सामने जों लक्ष्मी जी होती है ना लक्ष्मी जी मा लक्ष्मी जो होती है उनके सामने हम तेल का दिया जला थे तेल का दिया जलाते है कि आप हमारे घर में आईए प्रधार य और रहीये तो तेल करीया त्रहां ल क Twin इसमें तरहाट रखिया जलाे है यहां algunos अभागा लक्षमी还 कि उसे क्लीव को ब्रणें सब्सक्राइब मारे मलं कंआ है लिए रखिती जा पर इसमें के सब्सक्राइब तरहारतना करते हैं कि आप हमारे घर में ट्राइबल करिये और रही है तो ट्राइबल से आद रखेगा वह प्री ट्राइबल फॉर विमेन गर्ल्स एंट ट्रांजेंडर्स है ठीक है साथियों आशा करते हैं आप कोई ट्रिक समझ में आई होगी बढ़ते हैं अपने नेक्स करेंट अफेर की और नेक्सक्ट्रेशन ने साथ हुँ आपके सामने विच इस फर्स्ट एंटिटी तु लिस्ट ऑन तो इस्ट तो यह तो पहली कौन से एंटिटी है जिसको लिस्ट किया गया है शुशल स्टॉग एक्चेंज में आपको यह वताना है आपके आप्रेर्शन से क्रेंट अप्षण होने वाली entity कौन है आपको यह बता रहें तो साथ यूँ इसका सही आंसर है उन्नती टो इस्किलिंग एंजियो है यह उन्नती जो की फर्स्ट है तो लेस्ट ऑन शोशल स्टॉक एक्सचेंज ठीक है नाम से ही समझ मारा रहा है शोशल स्टॉक एक्सचेंज क्या करेगा जो शो तो ऐसे स्टॉक एक्सचेंज में ऐसे जिसे कुछ लोग होंगे कुछ entities होंगी education में काम कर रही होंगी कुछ कुछ person with disabilities के empowerment में काम कर रही होंगी तो जब यह लोग लिस्ट होंगी तो जो है इन्वेस्टर्स अपने अपने हिसाब से जो की फिलैंट्रफिक एंवेस्टर्स हो सकते हैं वो अपने अपने हिसाब से इन्वेस्ट कर सकते हैं माल लिजिए किसी को को different है किसी एस्ट कर सकते है तो पहला इस जो कि लिस्ट हुआ है उच्छेंज में वह व्यटि नती तो ये उनती है शोशल кे ट्विटा अब कौन-कौन से ऑपनेटर्स यहोंगे जो कि demonstrate करेंगे 67% of their activities have targeted undeserved or underserved sorry underserved or less privileged population segments or regions तो वो ही entity social enterprise क्या लाएगी जो कि 67% of their activities को जो कि direct करेगी towards underserved or less privileged population segments तो उन्ही को क्या किया जाएगा उन्ही को social entity माना जाएगा और उन्ही को allow किया जाएगा social stock exchange में लिस्ट होने में ठीक है आशा करते हैं आप यह चीज़ समझ में आ गई होगी याद रखेंगे 67% activities जो है उनकी underserved और less privileged population segments में cater करनी चाहिए ठीक है और सबसे पहली entity कौन बनी है तो उन्नती बनी है यह क्या करती है तो यह skilling engineer ठीक है हो सकता है आप से यह भी पूछने कि उन्नती जो list हुई है stock exchange में social stock exchange में वो किस domain में काम कर रही है तो याद रखना है आपको skill से ही उन्नती होगी ठीक है अगर आप skill हो आप skill होगी तब आपकी उन्नती होगी तब ही आप social stock exchange में list कर पाएंगे ठीक है फिर से देख लेते हैं बार skill होगी तो क्या होगा सातियों skill होगी यह ठ्रेक है ध्यान दिजेगा इसकी लोगी तो उन्नती होगी उन्नती होगी तो क्या होगा एससे में आप आएंगे इस तो चोशल आप लिस्ट हो पाएंगे ठीक है शोशल एंटिटी कौन सी होगी जो की लिस्ट हो पाएगी जो की 67 परसेंट उनकी अक्टिविटी अंडर सर्फ और लेस्ट प्रिवलेश्ट को केटर कर रही होगी ठीक है तो याद रखिएगा यह सब चीज़े यह चार डाइमेंशन है इ होगी यह ट्रिक समझ में आई होगी बढ़ते हैं अपने नेक्स करेंट अफेर की और नेक्स्ट क्वेश्चन है साथ हूं वाट टाइप ऑब्जरवेशन विल पेस मिशन प्रोवाइड ठीक है पेस मिशन जो है वो कौन से उब्जरवेशन प्रोवाइड करेगा आपको यह बताना है आपके option ग्लोबल ऑफ्रिक एंड वियॉण और अर्थ तो इन चारों में से पेस मिशन जो है वो क्या observe करके observations प्रोवाइड करेगा आपको यह बताना था आपने options देखे और इसका सही answer है और option C ग्लोबल एक्मोसफरेक और ओशनीक ऑप्जर्वेशन तो पेस मिशन तो है ग्लोबल एक्मोसफरीक और ओशनीक अब्जर्वेशन परवाइट करेगा यह जो कि क्या है इसका फूल फॉर्म प्लैक्टन, एरो सॉल, ग्लाउट and ओशन सिस्टम, ठीक है प्लैक्तन, मतलब प्लै सबक्राइब याद रखिएगा एक मॉस्फिरिक ग्लाओड ने पेस्ट प्रस्णों और ओशन और याद रहागा थे तो याद रखिया पेस्ट जो है दोनों प्रोवाइट करेंगा क्या क्या अफ्मोस्फिरिक ऑफ्शन और ओशानिक observation दोनों ही provide करे गए ठीक है और यह किसका mission है तो यह NASA का mission है ठीक है NASA का यह mission है ठीक है चलिए बढ़ते हैं अपने next current affair की ओर next question है साथियो how many rockets are expected to be acquired as part of plan approved by defense acquisition council ठीक है यहां पर pinaka होगा how many pinaka multi barrel multi barrel systems are expected to be acquired as part of plan approved by defense acquisition council ठीक है कितने pinaka multi barrel rocket launchers है उनको procure करेगा आपको यह बताना है ठीक है आपके options है 4200 rockets second option 5000 rockets third option 6400 rockets और last option 7800 rockets ठीक है यह थोड़ी सी depth में detail है तो आशा करते हैं आप आप में से कई लोग को नहीं पता होगा पर जिन लोग को पता होगा उनको हमारा बहुत ही बहुत ही सल्यूट है क्योंकि वह बहुत ही ठगड़ तरीके से और बहुत ही इंडेप्ट जाके चीजों को कवर कर रहे हैं तो साथ यह इसका सही आंसर है और यह कितने में अक्वाइर किया जाएगा तो अभी हाली में इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री ने जो है प्रपोजल को एक प्रपोजल को ग्रीन लाइट दे दी है जिसके चलते इंडियन आर्मी की आर्टिलेरी दीफेंस मिनिस्टर सहाब धिर निप्र रॉकेट लॉट्वरम ली और यह मच्छ रॉंटे लोटेट करोड़ को लिए और यह भी है कि पिनांग्र रॉक्ट लांचर सिस्टम के लिए यह रॉकेट किये जा रहा है ठीक है सातियो चीज़े समझ में आयोंगी बढ़ते हैं अपने नेक्स करेंट अपेर की ओर तो आपको उताना है कौन सी सिटी इंडिया में जो है जिन्होंने टॉप पॉजिशन हासल की है इन टॉप पॉजिशन है इन मर्सर कॉलिटी ओफ लाइफ इंडेक्स तो आपके उप्शन से पहला उप्शन है पूने इन चारों में से कॉलिटी ओफ लाइफ सबसे ज्यादा किसकी बहतरीन है एस पर मर्सर कॉलिटी ओफ लिविग इंडेक्स तो साथ को इसका सही आंसर है हाइडराबाद है यहां पूने गलत हो गया ठीक है पूने सेकेंड नंबर पे ठीक है यहां पर देख लिए हाइडराबा हाइड की हाइड रखेंगा इस फ्लीटी ओफ फ्लाइफ की हाइड इसकी, मर्सर कॉलिटी ओफ लिविंग इंडेक्स की बात हो रही है यह तो हम्हों याद कर सकते हैं या कॉलिटी ओफ लाइब इसे जाद है है एच्वा ईदेक्स याम घुलॉली शातियों वियना उर्ग और वैंक होडर ने जो है तो याद रखिएगा कि quality of life index में सबसे आज अच्छी कौन सी है तो भी आना है उसके इंडियन में कौन है तो इंडिया में काफी हाइप बनी हुई है हाइप से हैच वाई से हिद्रबाद और पी से पूने ठीक है साथ हो आशा करते हैं आप कोई ट्रिक समझ में आई होगी पॉइंट सेवन बिलियन डॉलर्स ठीक है तो कौन सी इंडियन एंटिटी है जिसको टेका कॉन स्टेटस हासिल हुआ है विट ट्वेंटी एट परसेंट सर्च तो उनकी जो वैल्यू है वो 28 परसेंट बढ़ी है रीचिंग 10 बिलियन डॉलर्स ठीक है तो ब्रैंड इंडियन प्रेमियर लीग और लास्ट आप्शन टाटा कंसेटेंसी सर्विसेस तो किस में हाल ही ने किस इंडियन एंटिटी ने हाल ही में 10.7 बिलियन डॉलर्स की जो है ब्राइंड वैल्यू अचीव ही है और डेका कॉन स्टेटस अचीव किया है तो साथ जो इसका सही आं अचीव ही है 10.7 बिलियन डॉलर्स तो यह 10.7 बिलियन डॉलर्स की उनकी जो है कंबाइंड ब्राइंड वैल्यू हो गई है और वो डेका कॉन स्टेटस पे आ गया है और आई पेल कब लांच हुआ था तो आई पेल 2008 में लांच हुआ था तो साथियों अभी हम लोग ने दे टार ने वता है तो सबसे पहले होता है मिनी कॉर्ण क्या होता है जहाँ पर वैल्वेशन ऐठी1001 मिलीयन डॉलर्स की होता है था कहा है फिर सभिंज सर्फ हो अन Geral वालो कर्ँधिक iedereen जान पहुंचने वंचन कहते रखें पहुण जाती है तब यू-ीकॉन कहते हैं तो उसको को कहते है और टेन मिल्यों टेन बिलिएन डॉलर के बाद 100 बिलियन डॉलर हो जाती है तो हेक्टो को ऊते हैं यह कु है यह फॉट हो गया यहां होगया जैसे करकर करके पहुंचने वाली जो बिलियन में उसको सुनी कॉर्ण कहते हैं और जो पूरी तरीके से वान बिलिएंड डॉलर पहुंच जाए वेल्यूइशन जिसकी यहादा हो जाए तो उसको यूनिकॉन कहते है ठीक है अब यहां पे बाद कॉनपँचेगा कहां पहुंचएक तो 100 बिलिएंड डॉलर पहुंचेगा और next question सान्य होँ आपके सामने what are the three key domains assessed by global peace index थीक है तो global peace index कौन से वो महत्रपूर तीन dimension तो यह बताना है आपको options है पहला option है Economic Stability Political Freedom and Environmental Sustainability Second option है Society and Security ongoing domestic and international conflict militarization levels थर्ड ऑप्शन है एजुकेशन कॉलिटी हेल्थ केर एक्सिशिबिलिटी एंड टेक्नोलोजिकल एडवांसमेंट और लास्ट ऑप्शन है कल्च्रल डाइवर्सिटी जेंडर एक्वालिटी और इंकम डिस्ट्रिबूशन तो इन तीनों में से ग्लोबल पीस इंडेक्स जो है किन तीन की डोमें को असेस करता है फिर अपनी रांकिंग निकालता है आपको यह बताना है उसका उसका सही आंसर है option b नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि सुसाइटल सेफटी और सेक्राइटी कि टनी है ओनग डुमेस्टिक इन इंटरनाशन कांफिक्ट कितना है उस कंट्री में बीटा वही करता हुए तो सबसे ज्यादा सभसट कंटरी कान तब है अभी तक तो सबसे ज्यादा दियुकर कंटरी आइसलेंड टिक है Alan कि के सबसे ज्ञादा सेफैस कंटरी कहां पे हैं निसमी रहती है तो आइसलेंड है जहाँ पर आई Pret यहां पर आइस बहुत होती तो सबसे यहांदा पीश होती है और वहीं सब्सक्राणिद आ ही तो इसलेंद होड्स टाइटल ना डोमेंस कौन कौन सी सोसाइटल सेफटी एंड सेक्योरिटी ओन गोइंग डोमेस्टिक एंट इंटरनाशनल कॉंप्लिक्ट और मिलिटराइशन लिए तो याद रखीगा पीस कब खतम हो जाती है संडे के बाद आपको मंडे कई सारे काम करने होता है कर आप वर्किंग प्र हो जाती है सोम याद रखीगा एस ओ एंड से क्या है सुसाइटल सेफटी और सिक्योरिटी ओसे क्या है ओन्गोइं डोमेस्टिक और इंटरनाशनल कॉंप्लिक्ट और मिलिटराइशन लिए सबस्यादा पीस कहा हो कि जहां पर आइस हो कि जहां पर लोग दंगई नहीं कर प टाउन डिट इनवागे अब थिरुवलू आरस सेगें तर्ड ऑक्षण है और लास्ट ऑप्षन नहीं है थी लुक्त पता नहीं है यह जो तीन मासव कर दिएए हुए तो हमको ये लग रहा है कि होगा इसका शर्जी होगा इसका क्रेंच टाउन साभर्ण साथ करा तो कुछ पांप में चिक या रखेगा त्राइस डियेच और ऐसी इत्राइस याद रखी दिया चाराइस याद रख़िए गार इसे सरजी ठीक है सागर एसे क्या है टीजमें पूछता है सबसक्राइब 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 आर प्रजेक्टेड टू विटनेस देर डेट सरपासिंग 35 परसेंट ऑफ देर ग्रॉस स्टेट डॉमेस्टिक प्रोड़क्ट बाइंड ऑफ फिनैंशल यर 23 24 तो 2324 के आंड प्र प्रीटेंशल एंड में कितने स्टेट्स यह उनके पास कर्जा थार्ड ऑप्शन था 10 और लास्ट ऑप्शन है 12 तो साथ हो बहुत ही खतरनाग डेटा है कि जो 12 स्टेट्स है हमारी उनकी जो डेट है उनका जो करजा है वो सरपास हो जाएगा बाई 35% of their GSDP मान लीजे वो 100 रुपे उनकी रेवेन्यू है तो 35 रुपे उनका कर्स में ही चला जाएगा ठीक है तो आपको याद रखना है ऐसी 12 स्टेट्स हैं जिनके बारे में RBI ने अपनी रिमोट में यह कहा है ठीक है RBI की लेटेस्ट पॉब्लिकेशन आई है अन्वल पॉब्लिकेशन स्टेट ऑफ फिनांस रिपोर्ट उसके अंदर ये बात कही गई है कि 12 बास हो जाएगा और जी एस डीपी ठीक है यह भी याद रखेगा 35 परसेंट और 12 स्टेट थीक है 35 परसेंट और 12 स्टेट ठीक है चलिए बढ़ते हैं परे नेक्सकर इंटर पेर की और तो साथियों इसका सही आंसर है इटली ठीक है इटली ने एड्मिरल कप जीत लिया है कैसे याद रखेंगे इसको तो एड्मिरल कप जो भी जीता होगा उसके लिए ताली बजेगे ताली स्याद रखेंगे इटाली ठीक है ताली स्याद रखेंगे इटाली स्याद रखेंग टीम इंडिया लेड़ बाइ मिड्शिपमेन पीपीके रेड़ी एंड कैड़ेट जीवाय रेड़ी इमर्जद रखनारप ठीक है और टीम उनाइटेट केंड़म और टीम जर्मनी शेयर थर्ड पोजेशन ठीक है पहले पर इटली है उसे वाद इंडिया है ठीक है तो एड्मि ऐगी बढ़ते हैं अपने next current अफियर की यहां से साथ हो हमारा rural banking अफ recipients शुरू हो रहा है अगर आप पैन इस प्रेंट नहीं नहीं है तो आप यहां से वीडीयो ड्रॉर करके जा सकते हैं प्रित और बेंट और जो भी रॉंसे भी आफिा बाइश्ब घाएवाण इनिविच इंडियन स्टेट इस फॉक्स कॉंच सेट टो इंवेस्ट एन अडिशनल 139 बिलिएन रुपी तो फॉक्स कॉंच जो है किस स्टेट में 139 बिलियन रुपी इंवेस्ट करने वाला है आपको यह बताना आपके options है पहला option है महाराष्ट, second option है करनाटिका, third option है तमिलनाडू और last option है गुजरात ठीक है तो Foxconn जो है करनाटिका में invest करेगा additional 139.11 billion रुपीस ठीक है तो Foxconn क्या है यह ताइवान-based company है जो की iPhone assembly करती है ठीक है iPhone को assemble करती है ठीक है तो iPhone की unit आ गई है करनाटिका में ठी दिखान दिजेगा additional कितना invest किया रहा है तो 139.000.000.000 रुपीस जो है additional invest किया जा रहा है ठीक है कैसे याद रखेंगे की जो Foxconn है ठीक है Foxconn है Fox ए याद रखेगा Fox iPhone के लिए जो है आइफोन के लिए नाटक कर रहा है ठीक है नाटक स्याद रखेंगे करनाटक ठीक है आइपोन के लिए Fox नाटक कर रहा है ठीक है एगर आप यह पूचा जाए कि और किस entity ने iPhone Assembly के लिए करनाटक में आइफोन के लिए नाटक करता है तो श्रमाटक करता है ठीक है तो फॉक्स आईफोन के लिए नाटक करता है ठीक है तो फॉक्स वा만ल 20 ऐज सॉमय चैनल बड़ते हैं आपने करेंट को सह सांत्स प॥ इसंद आयों आपको यह वताना है एक to recent RBI survey how many Indian banks significantly increase their overseas presence in fiscal year 22 23 to RBI के मुताबिक कि कितने Indian banks ने अपनी presence overseas बढ़ा लिए है 22 23 23 financial year में fiscal year में ठीक है तो पिछले साल तक कितने जो है Indian banks ने overseas presence अपनी establish कर ली है RBI के अनुसार आपको यह बताना है आपके options है पहला option 10 second option 14 third option 20 और लास्ट option 25 ठीक है तो कितने Indian banks ने overseas presence अपनी establish की है पिछले साल 2023 22 23 में तो साथ यह इसका सही आंसर 14 ठीक है 14 banks ने जो है अपनी foreign branches खोल ली है या सबसे दिरीज खोल लिए ठीक है 14 banks और टोटल इंडिया Indian banks की branches और सबसे डिरीज कितनी हो गई है तो 417 ठीक है 14 इसका उल्टा 41 या 417 ठीक है ऐसे याद रखेगा 14 banks और टोटल ब्रांचेस कितनी हुए 14 का उल्टा 41 और साथ ऐसे याद रख लिए तो ऐसे आप दोनों ही चीज याद रख पाएंगे पोटीवन का उल्टा करें तो 14 ब्रांचेस कि lain ब्रांचेस ने अपनी रख ली है और टोटल ब्रांचेस किटनी होगसी कितनी होगई है सब्सक्राइब करने का जो है पार्टनर्शिप की है आपको यह बताइब करने का पार्टनर्शिप की है आपको यह बताना आख किस इंडियान वाक साथ मिलके रहा इंडाइब का इस लें इसका सभी गोह बैंक वैइंडाइंडुसीट प्रॉड किंट वह प्रड़क्षन ऑक कंप्रेश्च बायो गयाज। यह क्प्रेश्ट वायोगास के लिये किया है किसके लिए चाहिए नगेया हणी इसहा तो सब्सक्राइब कर रहा है या तो आप यासा को सकते हैं डॉक्टर यह बाइय पर यह तो दो liebe तो यह दूनों मिलके partnership किये हैं बायो गैस production के लिए ठीक है आशा करते हैं आपको इंप थे जो फिर देख लेते हैं तो क्या कर रहा है डॉक्टर बायो गैस पूर्डियूस कर रहा है ठीक है बायो गैस कर रहा है ठीक है डॉक्तर से क्या है दी से डीपीयास बैंक है और से रिलाइंस इंडस्री है अगर आप से पूछेगा डीबियस बैंक के साथ किसने बायो ग्यास प्रोडक्शन के लिए पार्टनर्शिप किये तो आपको याद रहे का डॉक्टर तो डी से डीवेंक पूछा हुआ है और क्या पूछ रहा है तो रिलाइंस आर के ब टो डी मिसेंगा है डी से क्या है बीजिटि इपैस कि आशा करते हैं अपको ही कणे डीख और लास्ट और पिस वन फिप्टी करोड तो टाटा स्टील कितना खर्च करेगा सेंटर फॉर इनोवेशन इन सस्टेनबल डिजाइन अगले चार सालों में आपको यह बताना है तो साहतियों इसका सही आंसर है एक सो चार करोड ठीक है एक सो चार करोड तो टाटा स्टील जो है उन्होंने कोलाबरेट किया है इम्पीरियल कॉलेज लंडन के साथ एस संटर फॉर इनोवेशन इस सस्टेनबल डिजाइन एंड मैनिफैक्ट्रिंग इन ठीक है कितना इन्वर्स करना है एक सो चार करोड ठीक है तो याद रखेगा टाटा स्टील ने किसके साथ मिलके इंपीरियल कॉलेज लंडन के साथ मिलके क्या स्टैबलिश किया है सेंटर फॉर इनोवेशन इन सस्टेनबल डिलाइन और मैनिफैक्टरिंग और कितना इंवेस्ट करेंगे चार सालों में एक सो चार करोड ठीक है इसमें चार डाइमेंशन निकलते हैं इस क्वेशन से बिलकुल ध्यान से पढ़िएगा और आशा है कि जरूरी पूछा जाएगा क्योंकि यह ओवर्सीज इंवेस्मेंट की बात हो रही है ठीक है साथियों चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स करेंट की और इस नेक्स क्वेशन ने साथ किसामने अपॉइंटमेंट बेस्ट हूए रिसेंट्ले अपॉइंट्वेशन इपॉइंटेट यह टो पाट-टाइमबर पी आपको बनाया गया है आपको यह बताना है आपके एक सब्सक्रारमसें औरो और और नास्ट-प्षन सुनील तो कौन पार्ट-time member बना है PFRDA Board का आपको यह बताना है तो सातियों इसका सही आंसर है परम सेम तरहने जो है, additional secretary है, department of expenditure finance ministry में, उनको पार्ट-time member बनाया गया है किसका pension fund and regulatory development authority पार्ट-time member बना है, किसे प्रम पर टाइम और पीसे पेंशन फंड थीक है तीनों ही पीसे आराम होगा अर कि आप से पूचा जाता है बिल्कुल अपने नेक्स्ट करवेशन की और सब्सक्राइब करने के लिए या सपोर्ट करने के लिए या सपोर्ट करने के लिए को कितनी लान अव क्रेडिक प्रौइड की आपको यह बताना है आपके आपके अप्शन से 50 जुरो निक्स्ट ऑप्शन है 60 जुरो थर्ड ऑप्शन है 70 million euros या last option है 80 million euros तो State Bank of India को German Development Bank KFW की तरफ से solar projects के लिए कितना line of credit मिला है आपको ये बताना था और इसका सही answer आती हो 70 million euros option C तो any significant move State Bank of India is set to sign 70 million euro line of credit with German Development Bank KFW to support solar projects in India तो सभी तो सब्सक्राइब कर सकते। याद है सब्सक्राइब करा है इस 나े तुने सब्सक्राइब कर रहें थिक है सबी सभी कि सोलर के लिए काने काने कर रहे है तो याद रखेगा अगर आप से यह पूचा जाता है कि KFW ने किसको लाइन ओफ क्रेट किया है तो आपको याद रहेगा यह पूरी लाइन याद रखेगा सभी ने सोलर प्रोजेक्स के लिए काए-काए किया ठीक है सभी से क्या है SBI ठीक है अगर आप से पूचा जाएगा SBI को किसे लाइन ओफ क्रेडिट दिया है पॉर फोडर प्रोजेट्स तो याद रहेगा SBI जो है सभी solar के लिए काये काये कर रहे हैं तो काये काये पूचा है काये से याद रखेगा KFW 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 ठीक है और अगर आपसे पूचा जाता है कि SBI और ने जो है लाइन ओफ क्रेडिट रिसीव किया है काये काये मतलब KFW से किस परपस के लिए तो किसके कि लिए काये कर रहे है तो सोलर के लिए काये कर रहे हैं तो यह जो है पर टेकर सोलर के लिए इंडिया में ज बोलर के लिए काय काय कर रहा है ठीक है आशा करते हैं आपको समझ में आ गई होगी तो साथियों यहां पर हमारा पूरा सेशन समापत होता है आशा करते हैं आपको जेनरल स्टेडी स्ट्रिक्स की तरफ से सारी चीजें सारे कंपाइलेशन जो भी आपको स्टाटिक नॉलेज दी गई है आज की वीडियो में जो भी ट्रिक्स बताई गहीं है जो भी अधर इंफोमेशन प्रवाइड की गहीं वो अच्छी लगी होंगी तो इसी आशा के साथ कि आप लोग जल्दी सफल होंगे हम लोग कल फिर मिलेंगे 15 दिसेंबर 2023 के करेंट अफेर्स के साथ तब तक के लिए साथियों हो मैनत करते रहिएगा पढ़ते रहिएगा और जल्दी से सफल होईए अपने वहमी पापा को एक अच्छी लाइफस्टाइल दीजे और खुद को भी जीवन अच्छा सा पिताईए एक क्वालिटी आफ लीजे ठीक है साथियों हम लोग कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए जय हिन जय भारत